हेलो फ्रेंड्स, कैसी हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी का मेरा फिर से एक नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए, जहाँ से मैंने पिछला वीडियो एंड किया था, मैंने फिर ये वीडियो वहीं से स्टार्ट किया है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये जो बेड है ना, इसे हम लोग अंदर लेकर सभी मिलकर लेकर जा रहे हैं। और ना ये बेड छोटे वाले रूम में रखेंगे और जो मेरा वाइट कलर का बेड है वो बड़े वाले रूम में हमने रखा है। बड़ा वाला रूम थोड़ा बड़ा साइज़ का है क्योंकि साइज़ दोनों बेड का सेम ही है, पर वाइट वाला जो बेड है ना उसका सिरहाना बहुत लंबा है, चौड़ा है, इसी वजह से मैंने उसको वहाँ पे रख दिया। उसके बाद ये जो है, ये लकड़ी वाला बेड हमने यहाँ पे रखा है क्योंकि ये मेरे बच्चों का रूम मैंने सोचा है कि मैं बनाऊंगी। और छोटा वाला जो रूम है उसमें सिर्फ बच्चों का वही किताब वगैरह रहेगा और बच्चों के कपड़े, और बच्चे दोनों बच्चे यहाँ पे सोएंगे या फिर उस वाले रूम में सोएंगे, कहीं भी सो जाएंगे, लेकिन आ, इनका सारा सामान इसी रूम में रहेगा। और इसी रूम में मैं अपना आ, मंदिर बनाऊंगी। जैसे मैंने वहाँ पे मंदिर बनाया हुआ था, छोटे अलमारी के ऊपर अपना मंदिर रखा हुआ था, वैसे ही मैं यहाँ पर रखूँगी। और आप सबके बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि आपने पूजा रूम नहीं बनाया, तो फ्रेंड्स पूजा रूम नहीं बनाया क्योंकि मैं उसी के ऊपर रखूँगी जो मेरा रेडीमेड मंदिर है ना, वो छोटे अलमारी के ऊपर मैं रखती हूँ और उस अलमारी में पूजा के सामान ही मैं रखती हूँ। और उसके बाद तो मेरा हो जाता है, ठीक है, और अभी नहीं बना तो क्या कर सकते हैं। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, सारे जो चीज़ों को लाकर जब हमने सारा गाड़ी से उतारा ना सारा सामान, तो मेरा पूरा घर कुछ इस तरह से लग रहा है। पूरे घर में सामान सामान कैसा लग रहा है ना, पूरा बिखरा हुआ। सोचिए आप लोग वीडियो में देख रहे हैं कैसा लग रहा होगा। मैं सामने से देख रही थी तो मुझे मुझे लग रहा था कि जल्दी से मेरा बस Bed सेट हो जाए, क्योंकि बेड में ही सारा सामान मुझे रखना था। और जैसे कि ये वाइट वाला बेड है ना, और आप मतलब मैं ना वहाँ पे कुछ सामान रखी नहीं उस वाले घर पे, क्योंकि उस वाले घर पे बहुत सारे चूहे हैं। अगर मैं कुछ भी वहाँ पे रखूँगी ना तो चूहे मेरा कुछ सामान रहने नहीं देंगे। जब वहाँ पे फ्रिज को पीछे से कट करके फ्रिज के अंदर घुस सकते हैं वहाँ के चूहे, तो मेरा समझ सकते हो कुछ सामान वो रहने देंगे क्या? कुछ नहीं। तो मेरा जो न्यू चीज़ें रहती है, नई सामान जो बाद में कभी यूज होगी ही, मैंने बहुत मुश्किल से वो चीज़ें ख़रीद ख़रीद के रखा है, तो वो सारी चीज़ें अब मेरे इस घर में काम आएगी। तो फ़िलहाल मैं आ, मेरा सारा सामान बिखरा हुआ था।
अभी इस घर में ना जो आपने देखा लिविंग रूम, उसमें सारा सामान बिखरा हुआ है, मैट्रेस, गद्दा, कंबल, तो वो सारी चीज़ें मेरे दोनों बेड में रहते हैं। तो जब तक दोनों Bed सेट नहीं होंगे तो सारा सामान मैं उसके अंदर रखूँगी कैसे। तो मेरा रात में मेरा यही है कि जब इवनिंग के टाइम आया था, करीब तीन चार बजे आया था, और अभी विंटर आ गया है तो जल्दी सूरज ढल जाता है, उस टाइम से और अभी तक आप सब देख पा रहे होंगे यहाँ पर मैं कितना आ, हम लोग लग गए थे। सारे चीज़ों को उतारने में भी काफ़ी टाइम लग गया, अंधेरा हो गया। फिर जो मेरे हस्बैंड ने जिनको बुलाया था वो हमारे जान पहचान के थे, मेरे जहाँ पुराना घर है ना वहीं के वो लोग थे। तो फिर वो लोग बहुत ज़्यादा अच्छे से उतार दिए और उसके बाद फिर वो लोग घर चले गए और यहाँ पर अब हमारा काम स्टार्ट हो गया है। तो सबसे पहले मैं ना इस बेड को अच्छे से साफ़ नहीं करूँगी अभी। अभी जितना धूल वगैरह जो लगा रहता है वो मैंने साफ़ कर दिया है, जितने जो जाले वगैरह रहते हैं वो मैंने हटा दिया है। और अच्छे से मैं इसको मुझे बहुत सारे कमेंट आए जैसे विनेगर सोडा लेकर मैं इसके दाग धब्बे हटाऊंगी, वो अभी दिख नहीं रहे पर ऐसे दिखते हैं, तो मैं अभी नहीं करूँगी। जब पूरा सामान हो जाएगा, जब मैं Daily routine में वापस आ जाऊँगी, सारी चीज़ें मेरी सेट हो जाएगी, तब उस टाइम सारे काम होते रहेंगे। और Bed सेट करेंगे, कर रहे हैं अभी मेरे हस्बैंड, क्योंकि हमारे पास सारी चीज़ें हैं और थोड़ा बहुत काम ना खुद को भी आना चाहिए, तो इन ये बेड वगैरह लगा लेते हैं, तो और किन्हीं को बुलाने की ज़रूरत हमें नहीं पड़ती है। तो बस यहाँ पर देखिए ये वाला जो रूम है ना, ये हमारा बेडरूम बनेगा और ये वाला रूम का साइज़ काफ़ी ठीक है। इसकी चौड़ाई है फोर्टीन और इसकी लंबाई है ग्यारह या बारह है, ऐसे ही कुछ है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अभी ना मैं यहाँ पर सारे कपड़ों को फोल्ड कर रही हूँ और आप सभी के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि मैंने यहाँ पे कवर्ड क्यों नहीं बनवाया है। फर्नीचर का काम तो मेरा इस घर में अभी नहीं हुआ है। और देखिए फ्रेंड्स ये मेरा अपना घर है, खुद का घर है। तो किचन में और ये दोनों बेडरूम में कवर्ड वगैरह बनवाऊंगी और ये और अपना घर है तो कभी भी अब काम होते ही रहेगा। और ये मेरे लिए ही अच्छा है कि सारी चीज़ें ढकी रहेगी और थोड़ा अच्छा लुक आएगा, स्टैंडर्ड लगेगा। लेकिन आ, उसके लिए अभी हम लोग रेडी नहीं है, इसी वजह से अभी मैं ऐसे ही रहने दूँगी। हाँ यहाँ पर अभी मैं पर्दा लगाने का व्यवस्था करूँगी क्योंकि दिखेगा सारे कपड़े तो अच्छे ना अच्छा नहीं लगेगा। और मैंने ये अलमारी ना कपड़े वगैरह रखने के लिए या फिर मोबाइल वगैरह रखने के लिए, कुछ चीज़ें रखने के लिए मैंने बनाया है, पर कपड़े मैंने अभी फ़िलहाल रखे हैं, लेकिन भविष्य में मैं नहीं रखूँगी। मतलब कुछ दिन जब Daily routine में आ जाऊँगी तो आ, कपड़े का जो डेली यूज वाले कपड़े हैं ना, मैं अपने अलमारी में ही रखूँगी। और ऐसे हो जाएगा मैनेज, पर अभी दिमाग काम नहीं कर रहा था तो मुझे जहाँ ठीक लगा, जहाँ जगह मिली वहाँ मैं रख दी, क्योंकि रेगुलर यूज के बहुत सारे कपड़े हो जाते हैं, हर घर में होते होंगे। तो अलमारी तो मेरा न्यू कपड़े उसमें रहता ही है, और बहुत सारे जो मेरे कुछ कुछ लहंगे वगैरह वो बेड में मैं रखती हूँ जो जल्दी यूज नहीं होते हैं। बहुत सारे ऐसे ऐसे कपड़े रहते हैं, शादी के टाइम के जो कपड़े रहते हैं, साड़ी वगैरह, वो भी मैं बेड में रखती हूँ, क्योंकि फिर अलमारी में इतना जगह ही नहीं है, इसी वजह से। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, वो वाला बेड हमने सेट कर दिया और उसके बाद फिर अभी हम लोग आए हैं और ये मॉर्निंग का टाइम है। वो वाला बेड जब इवनिंग में आया था, रात हो गया था, फिर खाना वाना खा के हम लोग रात भर, रात साढ़े ग्यारह बजे तक हम लोग वाइट वाला बेड को सेट किए हैं, मैं और मेरे हस्बैंड मिलकर। और अब मॉर्निंग का टाइम है और फिर से सुबह उठ के हम लोग ये जो मेरा सेकंड वाला बेडरूम है, यहाँ पर हम लोग लग, लग, लग गए हैं अपने काम में। अब इस बेड को हम लोग सेट करेंगे और हम लोग मिल के ही कर रहे थे, मतलब जो जो बोल रहे थे ना आदित्य के पापा, वही मैं कर रही थी कि ये करना है, ये करना है, तो मैं वहाँ वहाँ इनको पकड़ दे रही थी, हेल्प कर दे रही थी। पर टाइम तो लग ही जा रहा था क्योंकि वहाँ पे ना सही से आ, सेट करना पड़ता है। और आ, वैसे तो यहाँ पे लिखा रहता है एक नंबर दो नंबर, नहीं तो कहीं कहीं माथा पैर ऐसे लिखा रहता है पेंसिल से, तो वो सब देख देख के हम लोग आ, बस आ, लगाना रहता है ये नट बोल्ट ये सब, तो बस हो जाता है, इजी रहता है। बस एक जन कोई हेल्प करने वाला रहे ना, पकड़ने वाला, तो बहुत इजी है। और फ्रेंड्स ये वाला रूम जो है ना, इस इस रूम का ना थोड़ा साइज़ छोटा है, इसका ग्यारह ग्यारह है, ग्यारह बाई ग्यारह का ये रूम है। और जो मेरा वाइट बेड जिसमें रखा हुआ है ना, वो रूम का साइज़ ठीक ठीक है, बड़ा साइज़ है। रूम में और किचन में ये सब में कहीं कहीं काम करवाना है, लेकिन अभी तो हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं, तो उसकी बात अभी ना ही करें तो ठीक है। और उसके बाद देखिए तो जल्दबाजी में रात हो गया था, तो मैंने ना वो पिछला जो पीछे वाला रूम है मेरा जिसमें वाइट बेड लगा हुआ है, उसका तो मैं सूट ही नहीं कर पाई, बेडशीट वगैरह मैट्रेस जब लग गया कि कैसा लग रहा है रूम। तो अब मैं डायरेक्ट यहाँ पे दिखाने लगी जब मॉर्निंग का टाइम हुआ, और ना टेंशन लगा रहता है जब तक सारी चीज़ें सेट नहीं होगी ना तब तक आ, हिम्मत तो नहीं होती है करने का, लेकिन मन होता है कि नहीं काम हो जाएगा तो हमारा ही काम हो जाएगा एक बहुत बड़ा। तो धीरे धीरे जब स्टार्टिंग करेंगे तभी वो ख़त्म होगा, और ऐसे ही हाथ पे हाथ धर के बैठ जाएंगे तो फिर नहीं हो पाएगा, इसी वजह से। और यहाँ पर देखिए ये बेड यहाँ पे लग गया, बेडशीट वगैरह हम लोग लगा दिए हैं। और ये जो छोटा अलमारी है ना मेरा, आ, इसी इसके अंदर कुछ नहीं रहता है, इसके अंदर सिर्फ मेरा पूजा का सामान रहता है। और उस वाले घर में भी पूजा का सामान वगैरह रहता था। और कुछ नए कुछ है कपड़े जो जल्दी हम लोग पहनते नहीं हैं, तो मैं यहाँ पे रखती हूँ, तो वो नई चीज़ें ही है इसीलिए। और इसके ऊपर ही मैंने अपना मंदिर उस वाले घर में भी रखा हुआ था और यहाँ पर भी इसी मंदिर इसी जो ये अलमारी है इसके ऊपर मैं रखूँगी। और ये लकड़ी का है और इसे सूज रेक भी बोलते हैं, तो उसको मैं छोटा अलमारी बोलती हूँ। और देखिए फ्रेंड्स, हम लोग लकड़ी का अलमारी है तो किसी तरह से भी यूज कर सकते हैं, भले ही सूज रेक नाम हो या कुछ भी। यहाँ पे आप मेरा लिविंग रूम का हाल देख सकते हो, कितना कैसा हो गया है, पूरा घर में सामान बिखरा पड़ा है। और दो छोटे वाले जो सोफ़ा की कुर्सी थे वो आ गया था, लंबा वाला जो था वो नहीं आया था अभी तक। यहाँ पर देखिए अभी मैं पीने का पानी भर रही हूँ और बस पीने का पानी हम लोग यही एक नल लगाए हैं। और ये नल हमेशा चालू नहीं रहता है, जब मोटर ऑन रहता है तभी पानी यहाँ से निकलेगा। यहीं तक थी आज की मेरी वीडियो। अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए।